शिमारू के नई वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें जब सागर का जल वाश्प बनकर उड़ता है तब वो हमें दिखाए नहीं देता मेग उस जल को अपने भीतर छिपा लेते हैं लंबी यात्रा करते हैं प्रयास करते हैं कि वो जल सदा उनके भीतर छिपा रहे परंतु जब वायू का वेग उन्हें उड़ा कर किसी परवत से ले जाकर के टकरा देता है तब उन मेघो को बरसना ही पड़ता है चुकि यही नियती है, यही प्रकरती है चुकि जल को सागर में जाकर मिलना ही है फीक ऐसा ही हमारे साथ भी होता है हम सत्य को अपने मन के मेघो में चाहे जितना छिपाने का प्रयास कर लें परंतु समय की आंधी उसे वास्तविक्ता के परवत से ले जाकर के टकरा कर हमारे समक्ष ले ही आती है जिस भई के कारण आप सत्य को सामने नहीं लेकर आना चाहाए एक दिन वही भय हमारे समक्ष आकर खड़ा हो जाता है और फिर हम लाचार हो जाते हैं चुकि हमने उस भय का सामना करने की तैयारी नहीं की होते हैं इसलिए सत्य से भागे नहीं उसे छिपाए भी नहीं उसे स्विकार करें भविश्य की बड़ी विपत्ती से बच जाएंगे स्मर्ण रखना मित्र मुझे मेरे अनुजोखी मृत्यू का प्रतिशोत चाहिए वो कुंती पुत्र दनोरधर आज युद्ध भूमी से जीवित नहीं वापिस लोटना चाहिए आज के पश्चात इस संसार में दो नहीं केवल एक महा धनोरधर जीवित रहना चाहिए और वो काण होगा मैं बचन देता हूँ कि आज कुंती पुत्र दनोरधर का वत होगा अपना स्थान ग्रहन कीजे मदर राज मैं आपको आपके उची स्थान पे ले जाने के लिए सज्जू महारती बताई अंगराज इसो ले चलो एक और गिप दिक्षा कर रहे हैं और दूसरी ओर भू के सियार बताईए कि विशा से आपकी मिर्थी पुकार रहे हैं अंगराज बताईए मुझे वहाँ ले चलो सार्थी यहां अर्जून का गांडी तनकारे चलो सार्थी युद्ध भूमे तुम्हारी प्रतीक्षा कर रही है पार्थ अपना स्थान ग्रहन करो अपनी प्रत्यंचा ठीक से जाच लो पार्थ आज का युद्ध अविश्मरणिय होने वाला है पता नहीं क्यों माधव आज मेरा मन बहुत विजलित है कैसे अभी मन्यों को खो देने के दिन था मैं तुम्हारे इस व्याकुलता को समच सकता हूं पार्थ एक भाई की मृत्यों तूसरे को सदैफ पीड़ा देती है कदा चित तुम दुश्यासन के वद को अब तक अपने मन से निकाल नहीं पाए नहीं तुम उसे भूल पाए हो पार्थ एक बात सदा स्मरन रखना पार्थ ये महा युद्ध एक महा यग्य है और इस यग्य में बहुत सी आहूतिया जानी शेश है और आहूति डालते समय कभी कभी यग्य करने वालों की उंगलिया भी छुलस जाती है पार्थ आज तुम सतरक रहना तुम्हारी एक चूक तुम्हें घुटने टेकने पर विवश्च कर सकती है पार्थ जब तक आप मेरे साथ है माधव मैंगुटनेये टेकूंगा तुम प्यास करना पार्थ कि अपने इस मारदर्शक के बताए मारग से न भटकना आज तुम मुझे आज्या मत देना पार्थ अपितु आज तुम मेरी प्रतेक आज्या का पालन करना जो आज्या मत health युद्ध का सत्रमा दिन आराधे अंग्राजकर्ण वारफ देना कस्तर्ष देना पती तीदे अर्चुन को तुन का वहां देता हूं वहां देता हूं एक की विजह केली किसी एक को विश्य कराज़त होना होगा यूद में किसी को जीवित रेने के दिया, एक को मरना पड़ता है, किसके नाम का दिया जना हूँ? कैसी दूविदा है इश्वन, आज पर जए किसी की भी हूँ, राज़त एक माता की होगी, तो वान कोई भी जना है, चाहती है, एक मा की ही चलनी है, राज़त किसी का भी बैर, एक मा के निकलेंगे, एक इश्वन, एक कैसी परिक्षा है, की खा autosा बचलाइब, एक मा की भी ऑपुर्ण जना है, एक मा क्यों gravity ऑना है, एक मास्वन, एक मा कुर्ण परिके लalnya, किसी का डहित रहले दॉवा्वन, जनना है, मैं विकोटर भीम, अस्तिनापुर के उराज दुरियोधन को त्वंद के लिए छिनाथी देता हूँ यो दुरियोधन, आप ननुजो से मिलना नहीं चाओगे आगे बड़ो और युद्ध करो मुझस से मेरे जिन्ता मत करना मेत्र, इस द्रोण शिश्य को ये पलराम शिश्य आज कड़ी मार मारेगा तुम केवल अपना गंतव्वे और मंतव्वे पूर्ण करो और उसे याद रखो और मैं इस बेम का गर्व तोड़ता हूँ जाओ मित्र आगे बड़ो मदराज पहली बर देख रहा हूँ कोई अपनी मृत्व का अलिंगन के लिए कितना सज्य है रावदान अंगराज नहीं आपका गंतव्वे आपकी मिर्ट्व में परवेश्य ना हो जाए उस्तर मिलेगा आप दक्षिन दिशा की और मुख्रक के खड़े हैं अंगराज दक्षिन दिशा मृत्यू का सूचिक होती है अपनी जीबा पर नियंतर रखो मदराज और अपने अश्व की रास्त हमालो अंध्यथा अरजुन के बाड़ों से मैं भी तुम्हे बचा नहीं पाऊंगा अंध्यथा आप आश्यर मत करो पार अंग राज कर्ड ने जिस धनुष को थामा हुआ है वो भगवान पर शुराम का विजय धनुष है आश्यर मत कर्ड़िए जिस धनुष है कुछ कर्ण के बार्ण पहने कुछ धनुष की मार पहनी है कुछ कर्ण के प्रतिज्याय पहनी है पार्थ यदि इस युद्ध में विजय पानी है पार्थ तो अपने श्वेद को रक्त में मिला कर संपून बल से प्रहार करो अज मेरे वानों को हो जाए वो क्या-ग्या है माता? लक्ष संधान बान करते हैं, पार्थ. तिन्तु लक्ष सिद्ध मन करता है. विचलित ना हो, पार्थ. तुम युद्ध करो. स्मरन है, पार्थ? प्रस्थान करने से पूर्व मैंने क्या कहा था? याज रथी को अपने सार्थी के हर बात का पालन करना होगा. तो अपने सार्थी की बात का पालन करने के लिए सज्ज रहो पार्थ. मैं सज्ज हो माता. झाल झाल ये तो माधव का संगेत है सादेव वो हमें सहायता के लिए पुकार रही है पीड दिखाकर भाग रहे हैं और जॉन वन्ट रहा मुच्त से ये क्या है माधव रत बोड़िये मुझे अपना दौन पूर करना है ये ये क्या किया माधव ने ये आउस्टे कोई राणीती है उनका संगेत हमें समझने होगा जेश करन जाओ आगे बड़ो वो अरजुन तुम्हारे बालों से पीचा छुड़ा कर भाग राए इस पगोड़े अरजुन को जाकर पकड़ो और मारो उसे जाओ आगे बड़ा मदराज सेने को सब करन के साथ में जाएगे जाओ अपनी मिर्त्यू का पीचा करना शुब नहीं आग राज भागते कुकर का पीचा करने पर भी वो काड़ता है और तुम जाते हो सिंग को ललका रहे हो दारती हो अपने रती के आदेश का पालंग करो इतनी भी क्या श्रीकृता है अंगराज कि हमें अपने साथ द्वन्द का सम्मान नहीं दोगे कि आदेए तुम पालंग Marine कि हमें पालंग फो प्रफ कि घा मेरे मार्ग से हटो नकुछ से देव! नहीं अंगराज! अब मार्ग ही ऐसा है कि हमें मध्य में टक्राना होगा हमें हटाए बिना आप आगे नहीं बढ़ सकते देव मैं अपनी अनुजो की मृत्यों को भूला नहीं हो आज बे तुबह नहीं छोड़ूं का भीम नहीं छोड़ूंगा नहीं छोड़ूंगा अंतियम अफसर देता हूँ मेरे मार्ग से हट जाओ आज तुम मेरी आखे तूची में नहीं हो परन्तु आज आज आप हमारी आखे सुची में हंग राज द्वन सुईकार करो हाँ अपाँ क्या हुआ साना पत्यांग राज मेरे भांजू से भैतों नहीं लाग रहा तुम्हें मेरे पास और कोई भी करना है तुम्हें जाओ जमा कीजिये राजमाता मेरे पास और कोई विकल्प नहीं है करहाँ से तुम्हें तुम्हेंग करना मेरे करे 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 दो झाल झाल झाल